नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे avil 25 tablet के बारे में। avil 25 tablet से जुड़ी हुई सारी जानकारी देंगे हम इस वीडियो में। avil 25 tablet antihistamine दवा है। ये दवा एंटी कोलर्जिक और सेंसिटिव भी है। इसका उपयोग बहती नाक, छींकाना, राइनाइटिस, खुजली, रिजेक्शन के इलाज में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। avil 25 tablet में कॉम्पोजिशन होती है फेनमाइल मैलेट। इसका उपयोग एलर्जिक प्रतिक्रियाओं का इलाज करने के लिए किया जाता है, जैसे लाल चकत्ते, बहती नाक, खुजली, रिजेक्शन। avil 25 tablet आपको 10 रुपये में 15 टैबलेट किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएंगी। avil 25 tablet कैसे काम करती है? avil 25 tablet एक एल्केलेमाइन है जो एंटी एलर्जिक और साथ ही में सेंसिटिव प्रभाव भी होता है। इसमें एक ड्रग होता है फेनमाइल मैलेट जो एलर्जी के लक्षण को बढ़ने से रोकता है। avil 25 tablet के उपयोग, इसका उपयोग किसी भी तरह के एलर्जी के लक्षणों को कम करने में किया जाता है। राइनाइटिस के लक्षणों में आराम पाने के लिए भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। कंजक्टिवाइटिस ये एलर्जी के ही लक्षण हैं। ये हवा, कण, परफ्यूम किसी भी चीज़ से हो सकते हैं। एलर्जिक डर्मेटाइटिस ये किसी चीज़ से ज़्यादा देर संपर्क में रहने से होता है। ये भी एक तरह की एलर्जी है। इस रोग में भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। avil 25 tablet के दुष्प्रभाव: चक्कर आना, देखने में तकलीफ, उल्टी, मितली, मुंह और गले का फूलना। avil 25 tablet की खुराक, इसकी खुराक वयस्कों में और 10 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों में एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को डॉक्टर लेने की सलाह देते हैं। इस दवा को 5 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं खाना चाहिए। avil 25 tablet की चेतावनी, अगर आप किसी बीमारी के मरीज हैं तो इस दवा का उपयोग डॉक्टर की सलाह के बिना ना करें। अगर आप स्वाद ठीक करने वाली कोई भी दवा लेते हैं तो आपको इस दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए। जो भी महिलाएं स्तनपान करा रही हैं उन्हें इस दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए। जो भी महिलाएं गर्भवती हैं उन्हें इस दवा को तब तक ना लें जब तक ज़रूरी ना हो और लेने से पहले डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। जो भी रोगी ग्लूकोज, सांस लेने में तकलीफ या लीवर संबंधित विकार वाले रोगियों को इस दवा का उपयोग नहीं करना चाहिए। avil 25 tablet थोड़ी मात्रा में शक्कर भी होता है, इसीलिए मधुमेह रोगियों को इसका उपयोग नहीं करना चाहिए।